सभी धनूराजी के भाई बहनों का हार्दिक अभिनंदन एक बहुत बड़े आर्थिक लाभ के आउसर को पदर्शित करता हुआ यह वीडियो आपके समक्षुपस्थित है आज हम जानने वाले हैं कि कैसे एक बड़े आर्थिक लक्ष को प्राप्त किया जा सकता है क्योंकि इसी समय पर अभी आज 19 तारिक से ही त्रीग रही योग का एक समायोजन बनने वाला है यह जो योग बन रहा है यह प्राप्ति के इस्थान पर है छटे भाव पर यह योग बन रहा है इसका समय होगा 19 मईस से लेकर के पूरे के पूरे 12 जून तक के समय पर इस समय पर एक ऐसा योग बन रहा है जिस समय पर आपके लाभेस अर्थात लाभ भाव के स्वामी ही उपस्थित रहेंगे आपके प्राप्ति के इस्थान पर एक ऐसा अचुक उपाय आपको बताने जा रहे हैं जिस उपाय के माध्धम से आप बहुत अधिक आर्थिक लाभ और समपनता को प्राप्त करते हुए अपने आर्थिक लक्स तक पहुँच पाएंगे एक ऐसा लॉजिकल उपाय होगा जिस उपाय को करने मात्र से ही आपके आर्थिक समपनता और इस्थिर लक्षमी की प्राप्ति आप अपने घर पर ला सकते हैं यह उपाय बड़ा ही लॉजिकल होगा इस त्रीगरह योग के समायोजन से यह उपाय निकलेगा इसे स्वयम समझेगा जानिएगा और यदि आपको लगे कि इस उपाय को वास्तों में करना चाहिए यह लॉजिकल है तब इस उपाय को जरूर कीजेगा समझते हैं जानते हैं कि ये प्रभाव है क्या एक मई सन दो हजार चोबिस का वो दिन था जिस दिन देव गुरु बिरस्पती जो कि आपके चतूर्थेस होते हैं ये ठीक आपके छटे भाव पर उपस्थित हुए थे जैसे ही 14 मई का दिन आता है तभी का वो दिन होता है जो आपके योग कारक अर्थाद भाग के स्वामी सूर्य भी ठीक आपके छटे भाव प्राप्ति के स्थान पर उपस्थित हुए थे और जैसे ही अभी 19 मई का डेट आता है भागवान सुकरा चारेजे जो आपके लाभेस हैं ये भी एक संग उपस्थित हो जाएंगे छटे भाव पर इन तीन ग्रहों के प्रभाव से एक योग बनेगा जिसे कहा जाएगा त्री ग्रही योग अब वास्तों में जब जनम पत्रिका में ये योग बनता है उस इस्थिती पेर हम किसी को ये रेमेडी देते हैं ये उपाय बतलाते हैं लेकिन यदि हमारे जनम पत्रिका में इन तीन ग्रहों का समायोजन नहीं है तब भी इस समय पर जो की गोचर वस ये आए हुए हैं अर और्थिक स्थिति को परिवर्टन करा सकते हैं। छठा भाव है मेरे करजों का। अर्थात करज से मुक्टी के लिए ये रामबार उपाय हो सकता है। एक ऐसा समय ये उपाय रहेगा, जिस समय पर मेरे लाभ के स्वामी आ रहे हैं, प्राप्ति स्थान पर, अर्थात एक बड़े धनलाब का योग बनता है, एक बड़े आर्थिक लक्ष की प्राप्ति का योग बनता है, चुकि चतूर्थेस भी आपके प्राप्ति भाव पर तो चतूर्थ इस्थान अर्थात मेरी अपनी प्रॉपर्टी से मुझे धनलाब हो सकता है स्वयम आप अर्थात आपके अपने रासी के स्वामी देव गुरु बिरस्पती हैं आप स्वयम इस समय पर आर्थिक लक्ष की प्राप्ति के लिए इस समय पर ज्यादा कारियरत रहे चुकि आज बात सिर्फ और सिर्फ धन की होने जा रही है तो समझे जरा सूर्य को ये आपके भाग्य के स्वामी है चुदा तारिक स्याय हुए हैं इन त्री ग्रही योग में उनका सबसे बड़ा रोल होगा कि भाग्य का साथ भी यहाँ पर मिल गया देव गुरु अर्थात यह इस्थान सबसे अधिक प्रभावित हो करके कोई बड़े धनलाब का ऑसर बना सकते हैं अब क्या उपाय करें और कब तक इसका प्रभाव रहेगा तो बता दें देवगुरु बिरस्पती पूरे एक साल तक है तो जो अभी अभी आपको प्रेडिक्शन बताया है वो पूरे एक साल तक प्रभावी रहेगा लेकिन ये जो त्री ग्रही योग का प्रभाव है इस उपाय को यदि आपने कर लिया तो चीर काल तक बहुत लंबे अवधि तक इस थिर लक्षमी की संपनता को आप्राप्त कर सकते हैं सबज़ेगा उस लॉजिक को हम सुक्र को लेते हैं एक धन के रूप में धन कारग ग्रह होते हैं सुक्र इस ते हमने यहाँ पर धन लिखा है सूरी को हम मानते हैं गवर्मेंट सासन को रिप्रेजन करते हैं सूरी स्थान माना गया है उनको रिप्रेजेंट करते हैं ये ब्रामः और गुरू अर्थात इस समय पर करना क्या है दो नंबर की रासी पर ये समाहित है इसको भी ध्यान लखेगा ये भी काम आने वाला है आप अपने घर से जाए किसी ब्रामः के पास जाए और या फिर किसी गु तत्व को मजबूत कर लिया अर्थात गुरू को यहाँ पर एक्टिवेट कर लिया उस सिक्के में आपको ध्यान होगा एक असोक इस्तंब होता है जो कि गवर्मेंट को रिप्रेजेंट करता है इस हिसाब से हमने सूर्य को भी यहाँ पर एक्टिवेट कर लिया तीसरा पैस अर्थात वो सिक्का स्वयम अपने आप में ही धन का सुचक होता है इसलिए हमने यहां पर सुक्र को भी मजबूत बना लिया अब इसे घर लेकर के आईए चूंकि यह धन की बात हो रही है माता लक्षमी जी यह घर पे हैं वहां पर उनके चरणों पर रख दीजे या जहां प फिरिभी जी की है अर्थात संचित जमा भनैंडन को करता है जीधि इभाव वह इस इस्थान है जहां पर हमारा धन संचित होता है अर्थात हम अपने घर पर जहां धन रखते हैं जहां पैसा रखते हैं उस इस्थान पर उस सिक्के को लिजा करके बड़े स्रद्धा के साथ आप इस्थापित कर दीजे निश्चय मानिये आर्थिक प्रबलता को सिद्ध करा देगा वो सिक्का निश्चय बानिये कि आपने इस्थिर लक्षमी को आपने वहाँ पर निवास करा दिया अब एक दिर्घकाल तक वो संपनता मौजूद रहेगी सालों साल में एकाथ बार ऐसा संजोग बनता है जब तीन ग्रह अर्थात गुरू, सूर्य और सुक्र एक संग समाहित होते हैं ये समय है मेरे आर्थिक लाब को ये समय है मेरे करजों से मुक्ति दिलाने का ये समय है इस उपाय के माध्धम से हम बहुत अधिक लाभानमित हो सकते हैं रहने दीजे उस अपने परिसानियों को रहने दीजे अपने तनावों को ये कैसा उपाय होगा उन परिसानियों से उन तनावों से मुक्ति दिला करके आर्थिक रुप से हमें संपन्नवान बना जाएगा उम्मिद है आप सबने इसे समझा है आप सबने इसे जाना है यदि आपने इसे समझा है जाना है मेरे समझाने का प्रयास यदि आपको सार्थक लगा हो मेरे समझाने का तरीका यदि आपको सार्थक लगा हो तो हर बार की भांती इस बार भी अपना प्यार भरा लाइक और कमे प्राइसरी रहुं